हेलो दोस्तों, आज मैं आपको फिर एक न्यू डिज़ाइन के साथ आया हूँ। दोस्तों, ये जेके वाल पुट्टी है और दीवार जो थी हमारी वो पुरानी दीवार है, तो हमने इसको दो दो पुट्टी की है, मतलब दो दो बार पुट्टी किया है पत्ती के साथ, गुरमाला के साथ। और जब हमारी पुरानी दीवार में इंडोलेशन ज़्यादा होती है तो दो से तीन बार भी हमें पुट्टी करनी पड़ती है। टेक्सचर बनाने के लिए जो हम टेक्सचर बनाने जा रहे हैं उसका उसका बेस बनाना नीचे का बहुत ज़रूरी होता है, मतलब पूरा प्लेन बेस। अगर ऊंचा ऊंचा नीचा रखते भी हैं तो मतलब अच्छा नहीं लगता। ये दोस्तों हमारा 320 का रेगमार है, वाटर बेस, और ये दीवार पे हमने इससे फिनिशिंग की है दो कोट पुट्टी करके। तो आप देख सकते हो कि इससे हमने रेगमाल लगाया है पूरी दीवार पे। इससे क्या होता है, बेस भी अच्छा बनता है और जो हमारा रॉयल कोट जब हम बेस कोट लगाते हैं इस पर फिनिशिंग भी अच्छी आती है। इससे क्या होता है, इस वाले रेगमाल से एक तो दीवार के अंदर निशान नहीं आते रेगमार के। और दोस्तों यह झाड़ू है, इस झाड़ू से अच्छी तरह से दीवार साफ़ कर लें। और ये हमारा इंटीरियर प्राइमर है, ये अंदर वाला प्राइमर वाटर वेश है। दोस्तों एक लीटर में 600 ग्राम पानी डालना पड़ता है इसमें। एक लीटर में 600 ग्राम पानी डाल के इस प्राइमर में, इंटीरियर प्राइमर वाटर वेश है ये। तो ये हमने आधा डाला था, आधे में आधा पानी डाला और ये हमारा प्राइमर बन के तैयार हो गया इस तरह से। अब इसको हमने दीवार पे एक कोट लगाया, इसका सिर्फ एक ही कोट लगाना है आपने। पुट्टी के ऊपर रेगमार मार के फिर झाड़ू से अच्छी तरह से साफ़ कर लें, मिट्टी ना रहे। फिर उसके बाद एक कोट प्राइमर का ब्रश के साथ लगा देना है। अगर दीवार पे अच्छी तरह से प्राइमर गोल माल चलाना है आपने, जैसे मैंने बताया एक लीटर में 600 या 500 ग्राम पानी डाल के आप चलाए चलाओगे तो उससे क्या है, पकड़ अच्छी हो जाएगी। ये हमारा रॉयल है, royal luxury emulsion, royal luxury emulsion Asian company का पेंट है, चौहत्तर चौवन इसका जो कोट है वो चौहत्तर चौवन है। और कलर का नाम है टील, टील कलर का नाम है। तो दोस्तों देख सकते हो इसको मैंने किस तरह से पानी डाल के बनाया। तो इसमें भी हम हमने जो कोट लगाना शुरू किया है तो हमने इसके अंदर जो पानी डाला है वो हमने 400 ग्राम तक डाला है। पहले कोट में हमने 500 ग्राम डाला और दूसरे कोट में 400 ग्राम हम डाल सकते हैं। दूसरा कोट जो अगर लगाएंगे एक लीटर में 400 ग्राम हम डाल सकते हैं। पहले कोट में हम 500 ग्राम तक डाल सकते हैं इसमें। तो दोस्तों इसमें हमने पहले कोट में 500 ग्राम तक डाला, दूसरे कोट में हम 400 ग्राम तक डाल सकते हैं। और अगर दीवार के अंदर चूस नहीं है तो आप दोनों कोट भी चार चार सौ ग्राम पानी डाल के लगा सकते हो एक लीटर के अंदर। और बड़ी दीवार है आपकी तो 200 फीट कवर आपका एक कोट में, सिंगल कोट में करेगा। और अगर आपकी 100 फीट दीवार है तो वो आपको एक लीटर में 100 फीट कवर एरिया हो जाएगा, क्योंकि ये एक लीटर डबल कोट में कवर कर लेता है।
नई दीवार के लिए दो कोटों में आराम से आपकी दीवार बेस कोट आपका फाइनल हो जाता है। और दोस्तों ये दीवार हमारी सूख चुकी है। अब इसके ऊपर जो टॉप कोट जो दिया है हमने वो प्लास्टिक पेंट का दिया है। ये है हमारा एक्वोलाइट प्रीमियम इमल्सन, यानी प्लास्टिक पेंट एशियन कंपनी का है ये भी। और इसमें जो हमने जो बनाया है टॉप कोट, इसको हमने टॉप कोट बनाया अपना, और एक स्पॉन्ज वाला रूलर लिया है। और ये दोस्तों ये हमारा है stencil, और इसको आप देख सकते हो सिर्फ एक stencil में इसमें एक ही पीस निकलता है और जल्दी ये ख़राब नहीं होता। बहुत शानदार stencil है। आप किसी भी नज़दीकी हार्डवेयर की दुकान पर, पेंट की दुकान पर जाके आप इसको ख़रीद सकते हैं। आपको asian paints की दुकान पर भी मिल सकता है, बर्जर वालों के भी मिल सकता है, या फिर डुलेक्स वालों की या नेरोलैक की, किसी भी दुकान पर ये मिल सकता है। तो किसी भी दुकान पर, स्टोर पर जाके आप पता कर सकते हैं। अगर बाई चांस नहीं है उनके पास तो उनसे ऑर्डर कराओ और वो आपको ला के देंगे। दोस्तों इस तरह से आपने दीवार पर लगाना है और इसे स्पॉन्ज वाले रूलर से ये हमारे जो माल है इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है, जैसा डब्बे के अंदर माल निकलता है उसी तरह से आपने इसको यूज करना है। और पानी डालोगे तो आपका stencil साफ़ नहीं आएगा और डिज़ाइन जो आपका आप जो दीवार बनाने जाओगे वो बिल्कुल गंदा निकलेगा और उसमें सफाई नहीं आएगी। तो जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने इस पर रूलर पहले हल्का हल्का घुमाया जाता है, फिर उसके बाद डबल करके घुमाओ उसको, डिज़ाइन आपका साफ़ आएगा। देख सकते हो किस तरह से ये डिज़ाइन निकला है और किस तरह का ये आपको दिख रहा है। ज़रा सा भी इधर से उधर नहीं हुआ है और ना ही कहीं पे बहा है। बहुत वेरी गुड, एकदम फर्स्ट क्लास डिज़ाइन आया है। दोस्तों अगर हमने ये थोड़ा सा हमने काटा है कैंची के साथ एक साइड से, क्योंकि अगर हम ये पट्टी अगर लगा के करते हैं तो थोड़ा सा हमारा गैप रह जाता और डिज़ाइन का वो फिर जो मेल जो हमने डिज़ाइन जो, जो हमारी जो लरी होती है डिज़ाइन की वो हमको मिलाना होता है तो वो नहीं मिलती। तो इस करके हमने इसको काट दिया है एक साइड से। काटने के बाद में फिर इस तरह से आप कर सकते हो, नहीं तो फिर आपको अगर ये जगह ये चीज़ अगर नहीं काटोगे आप तो आपको फिर पहले जो stencil आपने जो बनाया था, जो फूल बनाया था, वो आपको काफ़ी देर वेट करना पड़ेगा जब तक कि वो सूखेगा नहीं। जब तक वो सूखेगा, जब वो सूख जाएगा तब आपको आगे बढ़ाना पड़ेगा। इस करके आप भी एक साइड से काट लीजिएगा इस तरह से। पहले एक बना लो, बनाने के बाद फिर एक, उसके बाद में फिर देख लेना किस तरह से काटना है और कहाँ से काटना है। हमने बराबर रख के उसके निशान लगा के या फिर कोई लकड़ी लेके या कोई पैमाना लेके उस तरह से तो आप सीधा करके उसको काट सकते हैं। और काटने के बाद फिर आपका काम नहीं रुकेगा और आपका काम चलता रहेगा इसी तरह से। जैसे आप देख रहे हो कि किस तरह से हमारे जो बंदे किस तरह से कर रहे हैं और एक एक डिज़ाइन एक एक साफ साफ आ रहा है, कहीं पे कोई कमी नहीं आ रही है। बस माल के अंदर ही टॉप कोट जो प्रीमियम इमल्सन जो आपका, इसको आपने इसमें पानी नहीं डालना और जीरो नंबर का रूलर लेना है आपने, रूलर जीरो नंबर का। और ये stencil आपका ख़राब नहीं होता, एक दीवार पे दो दीवार पे, ये आपकी कम से कम चार पाँच दीवार आराम से निकाल देता है। और बाद में इसको यूज कर सकते हैं, साफ़ करके इसको रख लेना धो के, और अच्छी तरह से अगर सेफ जगह रखोगे तो यूज कर सकते हो, अगर रखा उल्टी सीधी जगह फिर आप यूज नहीं कर सकते इसको। ये देखिए दोस्तों, साइड में भी थोड़ी सी जगह है तो उसमें भी हमने एक साइड से थोड़ा सा उठा के आधे फूल से थोड़ा सा ज़्यादा आया तो वो भी हमने दे दिया इसको इस तरह से। दोस्तों इसका करने का तो बहुत ही आसान तरीका, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। मैंने आपको तरीका बता रखा है, सिर्फ नहीं आपने टैपिंग करनी है, टैपिंग करके लगा के सिर्फ हाथ से एक बंदा पकड़ता चला जाएगा और आपका डिज़ाइन बनता चला जाएगा। दूसरी बात एक और, इसमें जो लड़ियाँ दिख रही हैं ना आपको, लड़ियाँ, उनको आपने बस मिलाना है, उनकी लड़ियों को सीट में आपको रख रख के और काम करना है, और बकाया आपने कोई लाइन वगैरह कुछ नहीं बनानी, अपना आप ऑटोमेटिक सीधा बनता चला जाएगा। आपकी दीवार कैसी भी हो फिर भी आपका सीधा होता चला जाएगा। और आप अंदाजे से मत करना इसको, लड़ियाँ पे लड़ियाँ बनाते हुए चलोगे तभी आपका ये डिज़ाइन साफ आएगा और सीधा आएगा। आप देख सकते हो दोस्तों। और एक बात और, अगर आप मेरे से बात करना चाहते हो सुबह दस बजे के बाद पाँच बजे तक आप मुझे कॉल कर सकते हो। शाम पाँच बजे के बाद कॉल मत करना और सुबह दस बजे से पहले कॉल मत करना। दोस्तों ये हमारा बन के फाइनल हो चुका है और आप देख सकते हो कि डिज़ाइन हमारा बहुत अच्छा, बहुत शानदार निकला है। कोई कमी नहीं है डिज़ाइन के अंदर और कहीं नहीं बह रहा है, कहीं कुछ नहीं हुआ है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये डिज़ाइन आपको पसंद आया होगा और इस जैसा अगर आपको लगता है अच्छा ये डिज़ाइन लगता है, बढ़िया लगता है, तो इस डिज़ाइन को आप शेयर कीजिए दोस्तों के साथ में और ये डिज़ाइन खुद भी बनाइए, बहुत आसान है बनाना, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों मेरे मेरे को कमेंट में भी ज़रूर बताएं कि ये डिज़ाइन आपको किस तरह लगा।